हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरी इस यूट्यूब चैनल पे। और आज का ये वीडियो जो है वो क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए है। और आज के इस वीडियो में हम लोग क्या देखने वाले हैं, किस प्रकार से हम लोग Valency निकालते हैं कोई भी एलिमेंट का। तो इससे पहले कि मैं Valency निकालूं, मैं एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहता हूं कि देखिए इसका जो इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जैसे कि सेल है ना के एल एम एन, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स हम लोग रखेंगे वो कुछ इस प्रकार से हम लोग रखेंगे। देखिए two eight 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 S इस प्रकार से। और एक चीज, छोटा सा चीज हम लोग देख लेते हैं, जैसे हम लोग को पता है कि न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के राउंड राउंड इलेक्ट्रॉन क्या करता है, रिवॉल्व करता है, गोल गोल घूमता है। आप लोग Bohr's model of atomic theory में पढ़े होंगे, ठीक है ना, इस प्रकार से। और ये जो राउंड शेप में मैं अभी बना रहा हूँ, इनको ही क्या कहा जाता है, सेल, सेल कहा जाता है। और ये सेल में ही क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो रिवॉल्व करते हैं, मतलब घूमते हैं। तो देखिए मैं एक चीज बता दूं कि ये जो Valency हम लोग कहते हैं, इसमें हम लोग को फोकस क्या करना है कि जैसे पहला वाला जो सेल है इसमें ये दो, दो इलेक्ट्रॉन ही लेता है, दो इलेक्ट्रॉन लेगा तो ये भर गया, मतलब इसका जो ऑक्टेट रूल एक प्रकार का होता है, मान लीजिए कि इसमें दो में भर जाता है, के सेल जो होता है इसको हम लोग के बोल देंगे ना, उसके बाद में के के बाद में क्या है, एल आ जाएगा, है ना, एम आ जाएगा। तो उसके बाद ये एल सेल है, तो एल में कितना एट इलेक्ट्रॉन ये लेगा, एक दो तीन चार पाँच छ सात, यहाँ पे मैं दे देता हूँ आठ दे देता हूँ, ठीक है ना। देखिए अगर गलती से ज्यादा हो गया होगा तो आप ध्यान दीजिएगा, आठ ही लेगा, ये कितना लेगा, आठ लेगा, ये भी कितना लेगा, आठ लेगा। तो इसका मतलब है कि एट अगर आ गया तो उसका ऑक्टेट पूरा हो गया, ठीक है। और जिस जिसका ऑक्टेट पूरा हो जाता है उसका Valency जीरो हो जाएगा, उसका Valency जीरो हो जाएगा। मतलब अगर दो इलेक्ट्रॉन है तो Valency जीरो होगा, आठ इलेक्ट्रॉन है मतलब आउटर मोस्ट सेल का मैं बात कर रहा हूँ तो Valency क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से ये चीज आपको एक तो फॉलो करना है, ठीक है। दूसरा चीज, एक दो तीन चार, अगर आउटर मोस्ट सेल में एक दो तीन चार अगर होता है तो उसका Valency वही होगा, एक दो तीन चार ही होगा। अगर उससे ज्यादा होता है, जैसे पांच छह सात होता है या आठ, चलिए पकड़ ही लेते हैं, ऐसे तो आपको मैं बता दिया कि जीरो हो जाएगा, मगर एक समझ जाइए कि पांच के बाद जो भी आएगा आपको उसको एट से माइनस करना है। जैसे एट माइनस फाइव थ्री हो जाएगा, एट माइनस सिक्स टू हो जाएगा, एट माइनस सेवन वन हो जाएगा और एट माइनस वन जीरो हो जाएगा। बस यही तरीका होता है Valency निकालने का। अब चलिए हम लोग निकाल के देख लेते हैं। जैसे कि हाइड्रोजन, वन। तो ये एक, इसका इलेक्ट्रॉन वन है और यहाँ पे हम लोग जाएँगे तो क्या होगा, वन होगा। ये और एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है, इसका मतलब कि इसके पास सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन है ना फिलहाल, ये दे भी सकता है या ले भी सकता है, जो भी है, तो इसका Valency क्या होगा, वन होगा। उसके बाद ये टू है, उसके बाद इसका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा, टू होगा, और इसका के सेल में कितना इलेक्ट्रॉन रहेगा, दो। तो मैंने अभी आपको दिखाया था दो, मतलब कि ये फुल है, फुल्ली सेटिस्फाई ऐसा समझ लीजिए। इसके के सेल में दो ही इलेक्ट्रॉन होता है भैया, ये खुश है दो इलेक्ट्रॉन के साथ, तो इसका जो Valency होगा ये क्या होगा, जीरो होगा। इसको ना तो लेना है ना तो देना है किसी से। उसके बाद में फिर आ जाता है लिथियम, तो इसका तीन इलेक्ट्रॉन होता है, तो इस प्रकार से नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा, इसका तीन ही होगा। अब इसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो के सेल में हम लोग सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। अब बचा कितना, एक, तो वो चले गया यहाँ पे। अब ये कितना इलेक्ट्रॉन और इसमें अगर हम लोग डालेंगे सात, तब जाके ये भरेगा, है ना। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि सात लेने से अच्छा एक दे देना चाहेगा, ऐसा आप समझ सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग देख चुके हैं कि एक दो तीन चार आउटर मोस्ट सेल में अगर आता है तो फिर हम लोग वही लिखेंगे, तो इसका Valency क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे बेरियम में हम लोग जाएँगे तो ये आपका चार हो गया, इसको मैं पहले बंद कर देता हूँ, हाँ ये चार हो गया है ना। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी चार होगा। अब इसका डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूट करेंगे हम लोग, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो ये के सेल में दो जाएगा, उसके बाद में एल में दो आएगा। अब इसका Valency कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे अगर हम लोग बोरोन का बात करें तो पांच, तो मतलब कि इसमें पांच इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पे दो आएगा और यहाँ पे तीन आएगा, तो इसका Valency तीन हो गया। उसके बाद कार्बन, तो कार्बन में हम लोग बोले तो ये छह हो गया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन छह है, तो यहाँ दो आएगा, यहाँ चार आएगा, तो इसका Valency कितना हो गया, चार हो गया। उसके बाद नाइट्रोजन का बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर है सात, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा, सात होगा, तो ये दो हो गया, यहाँ पांच हो गया। आप थोड़ा सा स्टॉप कर दीजिए, स्टॉप मतलब मैं हो जाता हूँ, क्यों, क्योंकि यहाँ से इसका रूल फिर बदल जाएगा। अब पांच है तो यहाँ पे हम लोग को क्या करना पड़ेगा, एट माइनस फाइव करेंगे, और एट माइनस फाइव करने पे कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, तो इसका Valency कितना होगा, तीन होगा। उसी प्रकार से अब इसका ऑक्सीजन का एट होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एट हो गया, तो यहाँ पे दो और यहाँ पे छह, तो फिर क्या करना होगा, एट माइनस छह करना होगा, तो Valency कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। उसी प्रकार से फ्लोरीन का बारे में अगर हम लोग देखें तो ये नौ है, तो ये एटॉमिक नंबर इसका नौ है, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी नौ होगा, और उसके बाद में ये दो आएगा तो यहाँ पे कितना आएगा, सात आएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एट माइनस सेवन मतलब Valency कितना आएगा, वन आएगा। उसके बाद में नियोन है तो नियोन में यहाँ पे क्या होगा, इसका एटॉमिक नंबर टेन होगा, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी टेन होगा। अब इसी प्रकार से यहाँ पे क्या आएगा, टू आएगा, और यहाँ पे क्या आ जा रहा है? एट आ जा रहा। अब एट आ जा रहा है तो देखिए क्या हुआ? Eight minus eight that is equal to zero. इसका Valency कितना हुआ? ज़ीरो हो गया। उसके बाद सोडियम का अगर हम लोग देखें तो इलेवन, तो यहाँ पे इसका नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन इलेवन, तो यहाँ पे दो आएगा, यहाँ पे आठ आएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा? एक आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे? एक लिख देंगे। फिर अभी मैग्नीशियम यहाँ कितना आएगा? बारह आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन कितना हुआ? बारह हुआ। और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो ये दो, आठ, दस और बचा कितना? दो, तो Valency कितना हो गया? दो। उसी प्रकार से एल्युमिनियम का अगर देखें तो एटॉमिक नंबर तेरह, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितना होगा? तेरह, यहाँ पे आएगा दो, यहाँ पे आएगा दस और मतलब आठ हो गया तो दस और फिर बचा कितना? तीन, तो Valency हो गया तीन। उसी प्रकार से यहाँ पे सिलिकॉन अगर हम लोग देखें तो एटॉमिक नंबर कितना है? फोर्टीन, नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन कितना होगा? फोर्टीन, यहाँ पे दो आ गया, यहाँ पे आठ हुआ दस, तो बचा कितना? चार, उसका Valency कितना हुआ? चार। उसी प्रकार से अगर आगे हम लोग जाए तो इसके बाद ये हो जाएगा आपका फिफ्टीन, ठीक है ना, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितना होगा? फिफ्टीन होगा। अब यहाँ पे दो आठ हो जाएगा दस, बचा कितना? पाँच, तो आप पाँच आया तो आप रुक जाइए, थम जाइए, ठहर जाइए। और अब क्या करना होगा आपको? आठ से आठ से इसको घटाएँगे पाँच को तो बचेगा कितना भैया? यहाँ पे बचेगा तीन, ठीक है। और उसके बाद में फिर हम लोग जाएँगे आगे, यहाँ पे सोलह होगा तो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन भी सोलह होगा, तो यहाँ पे दो आएगा, आठ आएगा और यहाँ पे हो जाएगा छः, तो फिर आठ से छः को घटाएँगे तो कितना आएगा? Valency दो आएगा। सिमिलरली अब आ जाएगा सत्रह, नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन भी सत्रह, तो ये हो गया दो, ये हो गया आठ और ये हो गया सात, तो यहाँ पे आठ माइनस सात that is equal to one. फिर ये हो जाएगा अठारह, तो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन भी अठारह, तो ये हो गया दो, ये हो गया आपका आठ, ये हो गया आपका आठ, यहाँ पे eight minus eight is equal to ये हो जाएगा जीरो। उसके बाद में यहाँ पे उन्नीस, फिर यहाँ पे हम लोग लिखे उन्नीस, अब यहाँ पे दो आठ और यहाँ पे फिर आएगा आठ और फिर यहाँ पे बचेगा एक, तो यहाँ पे Valency हो जाएगा वन। एंड then ये बीस हो गया, तो यहाँ पे भी नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन बीस हो जाएगा, फिर ये हो गया आपका दो, फिर ये हो गया आठ, फिर ये हो गया आठ और यहाँ पे हो जाएगा दो, है ना। तो अब यहाँ पे कितना होगा इसका Valency होगा दो। तो I hope कि आप सब लोगों को Valency निकालना आ गया होगा। और देखिए इस तरह का एग्जाम में आपको एक दो मार्क का क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। और साथ ही साथ अगर एटॉमिक नंबर और इलेक्ट्रॉन का रिलेशन तो आपको पता ही होगा ना, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और number of electron and proton जो होता है वो बराबर होता है, और जो नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है वही एटॉमिक नंबर होता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे एटॉमिक नंबर जो होगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी वही होगा। और इसी प्रकार से हम लोग इसको अगर आपको बोला जाए इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन को डिस्ट्रीब्यूट करना है तो इस प्रकार से के एल एम एन सेल में आप उसको डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और फर्स्ट टाइम अगर आप मेरा चैनल देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।